को मैं बताना चाहता हूँ जो छत्तीसगढ़ में बीएससी नर्सिंग का काउंसलिंग किए हैं, आप सभी को मैं महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूँ। ख़ास तौर पर आप लोगों को जो कॉलेज मिला है, आप लोग जो है अपग्रेडेशन को ठीक से नहीं जान पा रहे हैं कि बहुत से स्टूडेंट कमेंट करके पूछते हैं कि सर हमें ये कॉलेज अलॉट हो गया है, अब हम इस कॉलेज को छोड़ना चाहते हैं और सेकेंड राउंड की काउंसलिंग करना चाहते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आप सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूँ कि आप यदि जो भी यदि किसी स्टूडेंट को गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, प्राइवेट कॉलेज मिला है, दोनों को अलग अलग मैं एक एक करके आप लोगों को पूरा जानकारी बताऊंगा। तो सबसे पहले गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें अपग्रेडेशन की, तो सबसे पहले यदि आपको कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है, जैसे कि आपको जो है रायपुर गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया, अब आप चाहते हैं कि मुझे रायपुर गवर्नमेंट कॉलेज नहीं चाहिए, मुझे दुर्ग का गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, तो आप क्या करेंगे? आप ये सोच रहे हैं बहुत से स्टूडेंट कि जो हमें रायपुर का जो गवर्नमेंट कॉलेज मिला है वो हमारे सिटी में नहीं आता, चाहे जो भी हो, आप दुर्ग में पढ़ाई करना चाहते हैं या फिर क्योंकि रायपुर तो बहुत ही अच्छा कॉलेज है, सभी चाहते हैं कि मैं रायपुर में पढ़ूँ। तो एग्जाम्पल के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो जैसे कि रायपुर कॉलेज आपको सीट अलॉटमेंट हो गया, अब क्या करेंगे आप लोग कि आप लोग ये सोचते हैं कि हम रायपुर जो हमें मिला है उस कॉलेज को हम छोड़ देते हैं और सीधा हम जो है सेकेंड राउंड के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लेंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था कि ये कैसा होगा कि आप जो है सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो आपको जो है जो रायपुर गवर्नमेंट कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है उस कॉलेज में आपको सबसे पहले तो जो है एडमिशन लेना है। आपको जो भी गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिला है उस गवर्नमेंट कॉलेज में आपको जाकर एडमिशन लेना है। उसके बाद आप जो है सेकेंड राउंड के काउंसलिंग में जो है अप्लाई कर सकते हैं। यही प्रोसीजर है कि आप जो है सेकेंड राउंड के काउंसलिंग में एलिजिबल हो सकते हैं। तो ध्यान से इस बात को समझिए। जब आप जो है एडमिशन ले लीजिए, सभी चीज़ अपने डॉक्यूमेंट्स आपको वेरीफाई करवाना है, डी बी सी कराना है, आपका कम्प्लीटली एडमिशन हो गया, उसके बाद आपसे फ़ीस लिया जाएगा। अब जैसे कि आपको जो है जो भी कॉलेज आपने सेलेक्ट किया है, आपको फर्स्ट में जो भी गवर्नमेंट कॉलेज मिला है उसके बाद सेकंड राउंड के काउंसलिंग करते हैं और सेकंड राउंड के काउंसलिंग में भी आपको जो कॉलेज मिल जाता है। उसके बाद ये आप सभी स्टूडेंट के मन में ये डाउट चल रहा होगा कि सर हमने तो फ़ीस पे कर दिया है तो फ़ीस का क्या होगा, हमने तो एडमिशन ले लिया है, अब हम हमारे फ़ीस का क्या होगा, क्या हमारा पूरा फ़ीस जो है रिटर्न वापस हो जाएगा और जो हम काउंसलिंग किया है वो उस कॉलेज में अब कैसे एडमिशन ले, किस तरह से होगा। तो आप सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी आपने फर्स्ट में जो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिला है या हाँ गवर्नमेंट कॉलेज मिला या फिर प्राइवेट कॉलेज मिला है, तो आपने गवर्नमेंट कॉलेज में जो है एडमिशन ले लिया है तो वहाँ से आपको जो है दस प्रतिशत, इस बात को सुनिए कि दस प्रतिशत आपका जो भी फीस आपने पे किया है उसमें से दस प्रतिशत फीस आपका काट लिया जाएगा और बाकी का फीस आपको दे दिया जाएगा। एग्जाम्पल के लिए आप सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूँ, यदि आपसे एक साल का पचहत्तर हज़ार रुपया आपसे लिया जा रहा है। एग्जाम्पल है, इतना पैसा नहीं लिया जाएगा शुरू में, ध्यान से सुनिए, पचहत्तर हज़ार लिया जा रहा है। तो उसके बाद जैसे कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में आप एडमिशन ले लिए, अब सेकंड राउंड के काउंसलिंग में भी आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और आपका सेकंड राउंड के काउंसलिंग में नाम आ गया, तो आपका जो है दस प्रतिशत शुल्क ले लिया जाएगा, यानी कि पचहत्तर हज़ार में आपका साढ़े सात हज़ार वाले जो भी कॉलेज में आपने एडमिशन ले लिया है उस कॉलेज वाले आपसे साढ़े सात हज़ार रुपया ले लेंगे और आपके जितने भी फीस आपने पे किए हैं उसी हिसाब से आपका दस प्रतिशत फीस जो है काटा जाएगा। फिर बाकी का फीस आपको पूरा दे दिया जाएगा और जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ रहेगा उस कॉलेज में फिर आप जो जो है जाकर एडमिशन फिर से ले सकते हैं। यही प्रोसीजर है। तो बिना और जानकारी के और कोई भी स्टूडेंट ये गलती तो बिल्कुल भी मत करना कि सीधा कॉलेज छोड़ दिए, जो भी कॉलेज अलॉटमेंट हो हो रहा है और सीधा पार्टिसिपेट करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। और जो भी स्टूडेंट जो इस भी कॉलेज में पार्टिसिपेट किए हैं और उनको सीट अलॉटमेंट हुआ है तो एडमिशन के लिए आपको क्या करना होता है, आपको प्रिंट आउट जो है निकलवाना होता है। तो जिस भी कॉलेज में आपको सीट आवंटन हुआ है उसमें सबसे पहले आपको जो है उसका आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, उसके बाद जो है आप एडमिशन ले सकते हैं। और एक ज़रूरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी कॉलेज आपको मिला है उस कॉलेज को आप छोड़कर सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आप ये मत सोचिए कि जो कॉलेज में आपको अब जो कॉलेज में छोड़ रहा हूँ वो सेम कॉलेज मेरे को दोबारा मिल जाए, क्योंकि कई स्टूडेंट यही होते हैं कि वो हड़बड़ी में और थोड़ी घबराहट में डिसीज़न गलत ले लेते हैं और बाद में उन्हें एहसास होता है कि यार मैंने उस कॉलेज को छोड़ लिया, मुझे तो उसी कॉलेज में पढ़ाई करना चाहिए था, वो कॉलेज तो अच्छा था। बाद में उन लोगों को पछतावा होता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, जो कॉलेज आपने छोड़ दिया है वो कॉलेज आपको दोबारा नहीं मिलेगा। तो इस बात को ध्यान से सुनिए और अपने मार्क्स और अपने ऑल ओवर रैंक के हिसाब से ही आप डिसीज़न लीजिए, क्योंकि ये महत्वपूर्ण डिसीज़न है जो आपको स्वयं लेना है। मैं आप लोगों को गाइडेंस कर सकता हूँ। तो जो स्टूडेंट जिनका बहुत अच्छा रैंक है वो स्टूडेंट जो है सेकेंड राउंड काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है ना, इस ऑप्शन का यूज़ कीजिए। गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिला है तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए, उसके बाद आप जो है काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कीजिए और अगर आपका नाम आता है तो दस प्रतिशत शुल्क आपका काट लिया जाएगा। इस बात को भी सोचिए कि आपका टेन परसेंट जो है पैसा कट जाएगा। तो ध्यान से केयरफुली आपको एडमिशन लेना है और जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट जो है आपको करना है, क्योंकि कई महत्वपूर्ण बातें होती हैं जिन बातों को आप जो है अनदेखा कर देते हैं और सभी प्रोसेस को अच्छे से समझ नहीं पाते। अब मैं बताता हूँ कि बहुत से स्टूडेंट ने अपग्रेडेशन किया और अपग्रेडेशन का फॉर्म हम किस तरह से फिल कर सकते हैं। तो जो भी स्टूडेंट जिन्होंने फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग किया है वे उस स्टूडेंट को जिन्होंने फॉर्म फिल किया है उनका अपग्रेडेशन का फॉर्म का ऑप्शन आता है। यदि आप अपग्रेडेशन फॉर्म फिलअप करते हैं तो आप जो है सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, क्योंकि अपग्रेडेशन प्रक्रिया में जिस आवेदक को अपग्रेड कर नया विषय और संस्था आवंटित की जाती है उसकी प्रथम काउंसलिंग की सीट जो है रिक्त मानी जाती है। यानी कि यदि आपने फर्स्ट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया और अपग्रेडेशन आप करा रहे हैं सेकंड राउंड के काउंसलिंग के लिए, तो वो क्या होगा, वो सीट आपका रिक्त माना जाएगा और काउंसलिंग में आवंटित विषय और संस्था में बने आप जो है नहीं रह सकते, वो सीट आपका छीन जाएगा। तो मैं यही चीज़ आपको लोगों को समझाना चाहता हूँ कि जो भी आपको फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग में सीट अलॉटमेंट हुआ है, जब आप सेकंड राउंड के काउंसलिंग करेंगे तो सीट आपका चला जाएगा। अगर उस सीट को बरकरार रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एडमिशन लेना होगा। और जो स्टूडेंट जिनको प्राइवेट कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है वो प्राइवेट कॉलेज को छोड़कर दूसरा प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये आपके ऊपर ये आपके ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हैं। तो इस बात को सुनिए, अगर एक बार और रिपीट बोल रहा हूँ, कई लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रहा होगा। यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज को आप छोड़ देते हैं तो आप जो है काउंसलिंग के रेस से बाहर हो जाएंगे, आप दोबारा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। यदि आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको उस कॉलेज में एडमिशन लेना होगा, फिर आप जो है काउंसलिंग सेकेंड राउंड की काउंसलिंग जो है कर सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आपका दस प्रतिशत शुल्क जो है आ, काट लिया जाएगा और बाकी फीस आपको वापस कर दिया जाएगा। और जो स्टूडेंट जिनको प्राइवेट कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है और वो दूसरे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो स्टूडेंट क्या करेंगे, सेकेंड वो प्राइवेट कॉलेज छोड़ सकते हैं, उसके बाद से फिर से सेकेंड राउंड की काउंसलिंग कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो है अपग्रेडेशन का जो है फॉर्म फिलअप करना होगा, क्योंकि इसके बिना आप जो है सेकेंड राउंड की काउंसलिंग जो है नहीं कर पाएंगे। तो आप जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फिर सेकेंड राउंड की काउंसलिंग की आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं और आपको सेकेंड राउंड में सीट जो है मिल जाएगा और वही कॉलेज आपको नहीं मिलेगा, दोबारा दूसरा कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन वो सीट आपका रिक्त रहेगा और आपके जगह जो भी कॉलेज आपने छोड़ा है उनके जगह किसी अन्य स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन हो जाएगा। तो बहुत ध्यान से इस बात को समझिए और अच्छे से, और अपने महत्वपूर्ण जो भी आपने डिसीज़न लिया है, इसलिए मैं कहता हूँ कि आपका डिसीज़न है मतलब आपकी परिवार वालों का डिसीज़न होना चाहिए। तो अपने माँ बाप से, सभी चीज़, सभी लोगों से जो भी आपको करियर गाइडेंस देते हैं उनसे अच्छे से बात कीजिए, सभी नॉलेज अच्छे से प्राप्त कीजिए, उसके बाद ही आप जो है काउंसलिंग कीजिए, क्योंकि कई स्टूडेंट होते हैं जिनको जानकारी अच्छे से नहीं होता और वो गलती कर लेते हैं। इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूँ कि अपना जो भी है आपको कॉलेज मिल गया है, इस बात पर ही खुश रहिए। अगर ज़्यादा अच्छा मार्क्स हैं तो कॉन्फिडेंस रहिए और आपको अच्छे से कॉलेज और मिल जाएगा। और जिनका कम मार्क्स है और उन स्टूडेंट का सिलेक्शन हो गया है बाई चांस, तो वो स्टूडेंट जो है ज़्यादा एक्साइटेड ना हो। आप बार बार अगर सीट को छोड़ेंगे फिर सोचेंगे कि हमको तो सीट अलॉटमेंट हुआ है फिर हमें सीट अलॉटमेंट हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से आप जो है जिनको कॉलेज मिला है और पसंद है तो वो जो है सेकेंड राउंड की काउंसलिंग कैसे कर सकते हैं और अपग्रेड जो है कैसे कर सकते हैं, डी बी सी किस तरह से होता है, सभी चीज़ मैं आपको बता दिया हूँ। तो अपने डी बी सी कराने के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जब आप एडमिशन के लिए जाएंगे तो आप अपना डॉक्यूमेंट्स में टी सी, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र, आय जाति निवास प्रमाण पत्र, दसवीं बारहवीं का मार्कशीट, फ़ोटो, ये सभी चीज़ अपना ले जाइए, क्योंकि ये चीज़ें काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। I hope कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया सभी जानकारी आपको पसंद आए। तो प्लीज़ वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि आ, सभी लोगों को बीएससी नर्सिंग के काउंसलिंग के बारे में अच्छे से जानकारी जो है मिल सके। तो I hope कि जितनी भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया आप सभी को पसंद आए। अगर जानकारी आपको पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और आपका कोई भी डाउट्स है, आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो बेझिझक आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को अपना डाउट जो है क्लियर करना चाहिए। क्योंकि जब तक आप लोग अपने डाउट जो है क्लियर नहीं करेंगे, आप लोग खुद सोचते रहेंगे कि ये कैसा होगा, ये हम कैसे करेंगे। तो अपना डाउट जो है क्लियर कीजिए ना, बताने वाले तो हम बैठे हैं ना। तो आप अपने डाउट जो है क्लियर कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और कमेंट में आप जो भी पूछेंगे आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो प्लीज़ जी जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियोस में आप सभी का कमेंट का रिप्लाई आपको मिल जाएगा और जो भी टॉपिक पर आप वीडियोस बनवाना चाहते हैं उनका भी आप कमेंट कर सकते हैं, ताकि मैं आप लोगों को बीएससी नर्सिंग की बेस्ट एजुकेशन आप लोगों को दे सकूं और आप जो है पढ़ाई में अच्छे परफॉर्म जो है कर सके और आपका फ्यूचर बहुत अच्छा हो। तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.